नमस्कार दोस्तों, sharan classes में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं हिंदी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। इस वीडियो में हम हिंदी के 50 सवालों को डिस्कस करेंगे जो कि आगे आने वाले आप लोगों के एग्जाम, बिहार दरोगा के मेंस एग्जाम और बिहार एसएससी के मेंस एग्जाम, इसके साथ ही साथ बिहार एएसआई स्टेनो के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस सेट में जितने भी सवाल है वो सारे इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखें और सारे सवाल को हल करें। किसी भी क्वेश्चन को स्किप करने की कोशिश ना करें क्योंकि इनमें से कोई भी सवाल आपके एग्जाम में रिपीट हो सकता है। लेकिन उससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली एग्जाम से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन और वीडियोस के नए नए नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आज का पहला सवाल है, अंतस्थ व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं? आपको बताना है कि अंतस्थ व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं। तो ये चार प्रकार के होते हैं। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अंतस्थ व्यंजन चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं ये जान लीजिए। देखिए, य, र, ल, व, ये आपको चारों जो होते हैं ये आपको अंतस्थ व्यंजन होते हैं। कौन कौन से होते हैं? य, र, ल, व। य, र, ल, व चार अंतस्थ व्यंजन होते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण है? आपको बताना है कि जापान, गुणी, दान, जाति, इन चारों में से वो कौन सा शब्द है जो संज्ञा से विशेषण बना हुआ है? तो ये है आपको गुणी। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गुणी। गुण, गुण जो ये वर्ड है संज्ञा है, इसका हम विशेषण बनाएंगे तो वो बन जाएगा आपको गुणी। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। विशेषण क्या होता है दोस्तों ये समझ लीजिए। जिस शब्द से संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता का पता चले उसे हम विशेषण कहते हैं। तो यहाँ पर ये जो वर्ड देख रहे हैं आप गुणी, इससे क्या पता चल रहा है कि उसके क्वालिटी के बारे में पता चल रहा है, उसके गुण के बारे में। तो यानी कि एक प्रकार की, एक प्रकार से ये विशेषता बतला रहा है, इसलिए ये आपको संज्ञा से बना हुआ विशेषण हो जाएगा। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गुणी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुष्प कौन सा शब्द है? पुष्प ये किस प्रकार का शब्द है? आंसर है ऑप्शन ए, तत्सम। पुष्प ये जो शब्द है ये आपको तत्सम शब्द है। देखिए दोस्तों, समझ लीजिए कि तत्सम शब्द क्या होता है। तत्सम शब्द वे शब्द होते हैं जो कि संस्कृत के शब्द होते हैं जिनका प्रयोग ज्यों का त्यों कर दिया जाता है, उन्हें हम तत्सम शब्द कहते हैं। यानी कि संस्कृत के वे शब्द जिनका प्रयोग ज्यों का त्यों डायरेक्ट कर दिया जाए उन्हें हम तत्सम शब्द कहते हैं। तो ये जो आप वर्ड देख रहे हैं पुष्प, ये आपको तत्सम शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी भाषा का जन्म कहाँ से हुआ है? हिंदी भाषा का जन्म कहाँ से हुआ है? तो ये आपको हुआ है उत्तर भारत से। याद रखिएगा, हिंदी भाषा का जन्म उत्तर भारत से हुआ है, यानी कि नॉर्थ इंडिया से हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेंसिल शब्द किस प्रकार का शब्द है? यानी कि पेंसिल शब्द का आपको जेंडर बताना है कि पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है, उभयलिंग है या फिर इनमें से कोई नहीं है। तो पेंसिल ये जो शब्द है ये आपको स्त्रीलिंग शब्द है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, स्त्रीलिंग शब्द। पेंसिल स्त्रीलिंग शब्द होता है।
नेक्स्ट है, मात्राएं कितने प्रकार की होती हैं? आपको बताना है कि मात्राएं कितने प्रकार की होती हैं, तो ये आपको तीन प्रकार की होती हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तीन प्रकार की। कौन कौन सी होती हैं, ध्यान से सुनिएगा। ह्रस्व, दीर्घ तथा प्लुत, तीन प्रकार की मात्राएं होती हैं, ह्रस्व, दीर्घ तथा प्लुत। ठीक है, याद रखिएगा मात्राएं तीन प्रकार की होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी शब्द कर्म कारक है? आपको बताना है कर्म कारक इनमें से कौन सा सेंटेंस है। पेड़ से फल गिरा, यहाँ पे से लगा हुआ है। मैंने हरि को बुलाया। नेक्स्ट है, लड़का पेड़ से गिरा, हरि मोहन को रुपए देता है। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा कर्म कारक है। आपने पढ़ा होगा कर्ता ने कर्म को, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने हरि को बुलाया, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मैंने हरि को बुलाया, ये आपको कर्म कारक है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, महात्मा में कौन सा समास है? महात्मा, महात्मा ये शब्द है, इसमें कौन सा समास है? तो इसमें है कर्मधारय समास। महात्मा कर्मधारय समास है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कर्मधारय समास। अब कर्मधारय समास क्या होता है ये समझ लीजिए। जिसका पहला पद विशेषण और दूसरा पद विशेष्य हो, या फिर एक पद उपमान और दूसरा पद उपमेय हो, उसे हम कर्मधारय समास कहते हैं। जैसे यहाँ पर आप ये जो वर्ड देख रहे हैं महात्मा, इसको अगर हम तोड़ेंगे तो हो जाएगा महान है जो आत्मा, यानी कि महात्मा। तो इसलिए ये आपको कौन सा समास हो जाएगा, ये कर्मधारय समास हो जाएगा। नेक्स्ट है, स्वार्थी होना इस अर्थ का मुहावरा बताइए। आपको बताना है कि स्वार्थी होना ये जो वर्ड है, ये जो वाक्य है, इसके लिए एक मुहावरा कौन सा यहाँ पर इन चारों में से बैठ रहा है। तो ये आपको हो जाएगा ऑप्शन ए, अपनी खिचड़ी अलग पकाना, यानी कि स्वार्थी होना का मुहावरा हो जाएगा अपनी खिचड़ी अलग पकाना। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तितली उपन्यास के लेखक कौन है? तितली उपन्यास के लेखक कौन है? तो ये है जयशंकर प्रसाद। आंसर है ऑप्शन बी, जयशंकर प्रसाद। तितली उपन्यास के लेखक हैं जयशंकर प्रसाद। नेक्स्ट है, दयानंद में प्रयुक्त संधि का नाम बताइए। आपको बताना है दयानंद, ये जो वर्ड है दयानंद, इसमें कौन से संधि का प्रयोग हुआ है? तो यहाँ पर आपको हुआ है दीर्घ संधि। आंसर है ऑप्शन बी, दीर्घ संधि। अब देखिए दोस्तों, समझ लीजिए कि दीर्घ संधि क्या होता है। देखिए, जब दो शब्दों की संधि करते समय अ आ के साथ अ आ अ आ हो तो आ बन जाता है। ठीक ठीक उसी प्रकार छोटी ई बड़ी ई के साथ फिर छोटी ई बड़ी ई आ जाए तो वो बड़ी ई बन जाता है, और छोटा उ बड़ा उ के साथ फिर से छोटा उ बड़ा उ आ जाए तो वो आपको बड़ा उ बन जाता है। तो जब भी ऐसा कोई संधि बने तो उसे हम दीर्घ संधि कहते हैं। जैसे आप यहाँ पर ये जो वर्ड देख रहे हैं दयानंद, समझ लीजिए कि दया, दया में आपको यहाँ पर क्या लगा है, लास्ट में आ लगा है, और इसमें जब हम क्या जोड़ रहे हैं आनंद, तो यहाँ पर आपको लास्ट में क्या आ ही यहाँ पे फिर स्टार्टिंग में मिल जाएगा। तो ये आ और आ मिलकर के क्या बन जाएगा, आ बन जाएगा। तो इसलिए ये आपको हो जाएगा दीर्घ संधि। दयाधन आनंद, दयानंद, ये है दीर्घ संधि।
नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? देखिए सिंधी है, उड़िया है, गुजराती और मराठी, इनमें से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? तो ये है आपको मराठी। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मराठी। मराठी भाषा की भी जो लिपि होती है वो देवनागरी लिपि होती है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सी शब्द देशज है? आपको बताना है कि चिड़िया, कीमत या फिर दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं, कौन सा शब्द जो है आपको देशज दिख रहा है? तो यहाँ पर आपको जो चिड़िया ये जो वर्ड है ये आपको देशज शब्द है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, देशज शब्द है चिड़िया। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा घोष वर्ण है? देखिए दोस्तों समझ लीजिए घोष वर्ण इनमें से कौन सा है। तो देखिए घोष वर्ण है म, आंसर है ऑप्शन सी म। अब घोष वर्ण क्या होता है ये हम जान लेते हैं। देखिए ध्वनि की ध्वनि की दृष्टि से जिस व्यंजन वर्णों के उच्चारण में स्वर तंत्रियां झंकृत होती हैं उन्हें हम घोष वर्ण कहते हैं। ठीक है, एक बार और रिपीट कर दे रहा हूँ, ध्यान से सुन लीजिएगा। जब हम किसी भी वर्ड का उच्चारण करते हैं या मतलब यानी कि वर्ण का उच्चारण करते हैं तो जब हमारा स्वर तंत्र झंकृत हो जाए तो उसे हम घोष वर्ण कहते हैं। तो यहाँ पर ये जो आपका म है ये, ये आपको घोष वर्ण है। ठीक है, अब देखिए घोष वर्ण कौन कौन से होते हैं इसके लिए मैं आपको बता दे रहा हूँ, ध्यान से सुन लीजिए। देखिए आगे के जैसे क ख ग घ क वर्ग में क और ख छोड़ करके अन्य जो तीन बच जाएंगे वो आपको घोष हो जाएंगे। ठीक उसी प्रकार च वर्ग के आगे च और छ को छोड़ करके जो बच जाएंगे तीन वो आपको घोष वर्ण हो जाएंगे। ठीक इसी प्रकार ये आपको क वर्ग, च वर्ग, त वर्ग सब में चलता जाएगा, त वर्ग, प वर्ग। ठीक है, तो ये सब ये आपको सारे में लागू होगा कि शुरू का जो दो वर्ण होगा ये आपको घोष वर्ण नहीं होता है, वो अघोष वर्ण होता है, और जो बाकी बच जाता है वो आपको घोष होता है। और उसके अलावा य र ल व, ठीक है, ये य र ल व और इसके साथ ह, ये आपको घोष वर्ण हो जाएगा। और तलाबी स, मूर्धन्य स और दांती स, ये आपको घोष नहीं होता, याद रखिएगा। तलाबी स, मूर्धन्य स और दंती स घो नहीं, घोष नहीं होता है, ये आपको तीनों अघोष होते हैं। तो याद रखिएगा कि आपको म जो ये वर्ड है ये आपको घोष वर्ण है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी बोली अथवा भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? तो आपको बताना है कि हिंदी के अंतर्गत नहीं आने वाली भाषा कौन सी है, तो यह आपको तेलुगु, तेलुगु हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है, जबकि कन्नौजी, बांगरू और अवधी यह तीनों आपको हिंदी के ही अंतर्गत आते हैं और तेलुगु नहीं आता है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तेलुगु। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण है? आपको बताना है कि संज्ञा से बना हुआ विशेषण इनमें से कौन सा है, तो वो है आपको इच्छुक। देखिए इच्छा वर्ड से बन गया है इच्छुक, तो ये आपको संज्ञा से बना हुआ विशेषण है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इच्छुक। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। इनमें से किसका स्पेलिंग, जिसे हम इंग्लिश से बोलते हैं स्पेलिंग यानी कि वर्तनी किसका शुद्ध है? ये तरुण, ये तरुण, ये तरुण या फिर ये तरुण। सॉरी दोस्तों, यहाँ पर थोड़ा ऑप्शन जो है वो लगभग एक ही हो गया है, तो मैं बता दे रहा हूँ इसका सही है आपको ऑप्शन ए और बी दोनों ही, ऑप्शन पर ध्यान नहीं दीजिएगा, आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए और बी दोनों में सेम है इसलिए, ठीक है। तो तरुण ठीक इस प्रकार लिखा जाता है, आप इस चीज़ को याद रखिएगा। नेक्स्ट है, व का उच्चारण स्थान इनमें से क्या होगा? व का उच्चारण स्थान कौन सा होगा? तो वो आपको हो जाएगा दंतोष्ठ। आंसर है ऑप्शन ए दंतोष्ठ। देखिए दोस्तों, दंत और ओष्ठ दोनों से मिलकर के व का उच्चारण होता है, इसलिए इसे हम दंतोष्ठ कहते हैं, ठीक है। दंत और ओष्ठ दोनों से मिलकर के उच्चारण होता है, इसलिए हम दंतोष्ठ कहते हैं। तो व का जो उच्चारण होता है ये आपको दंतोष्ठ से होता है। नेक्स्ट है, स्वर संधि के कितने भेद होते हैं? स्वर संधि के कितने भेद होते हैं? तो ये आपको पांच भेद होते हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पांच भेद। कौन कौन से होते हैं ध्यान से सुनिए, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि, अयादि संधि, ठीक है। रिपीट कर दे रहा हूँ, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि, ये पांच होते हैं आपको स्वर संधि के भेद। नेक्स्ट है, जहाँ लोगों का मिलन हो उसे हम क्या कहते हैं? आपको अनेक शब्दों के लिए एक शब्द बताना है। जहाँ लोगों का मिलन हो उसे हम सम्मेलन कहते हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सम्मेलन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित वाक्य में कुछ शब्द विशेषण है उसका भेद छांटिए। जैसे कि आपको यहाँ पे देख रहे हैं कि कुछ ये जो वर्ड है आपको बताना है ये किस प्रकार का विशेषण है। कुछ बच्चे कक्षा में शोर मचा रहे थे, यहाँ पर आपको कुछ का यूज हुआ है, ये कौन सा विशेषण है? तो ये है आपको अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। देखिए दोस्तों समझ लेते हैं यहाँ पर अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण क्यों होता है। देखिए कुछ यहाँ पर डायरेक्ट नहीं बताया जा रहा है कि निश्चित नहीं है कि कितने बच्चे हैं, चार पाँच ऐसा नहीं लिखा है, बस लिखा है कुछ, तो इससे अनिश्चितता का पता चल रहा है। और साथ ही साथ कुछ बच्चे हैं तो ये आपको संख्यावाचक के बारे में बता रहा है, तो इसलिए ये हो जाएगा अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अघोष वर्ण इनमें से कौन सा? अभी मैंने आपको घोष वर्ण के बारे में बताया था, अब ध्यान से समझ लीजिए कि अघोष वर्ण कौन कौन से होते हैं। देखिए अघोष वर्ण पहले देख लेते हैं इनमें से कौन सा है। तो देखिए स, अभी मैंने आपको बताया था तालव्य स, मूर्धन्य स और दंती स, ये तीनों वर्ण जो होते हैं, ये तीनों वर्ण ये आपको अघोष वर्ण होते हैं। तो आंसर है ऑप्शन डी अघोष वर्ण। इनके अलावा क ख च छ ट ठ त थ प फ, ये सारे आपको अघोष वर्ण हो जाएंगे। ठीक है, और बाकी इनको छोड़ करके जितने हुए वह आपको घोष वर्ण होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, त्र वर्ण किसके योग से बना है? त्र वर्ण जो होता है ये किसके योग से बना है? तो ये आपको बना है त धन त हलंत धन र हलंत धन अ। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी।
नेक्स्ट है, कबीरा सोई पीर है जे जाने पर पीर, जे पर पीर न जानी सो काफिर बेपीर। ठीक है, आपको बताना है कि ये जो पंक्ति है इसमें कौन से अलंकार का प्रयोग हुआ है, इसमें कौन सा अलंकार है, तो ये है आपको यमक अलंकार। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यमक अलंकार। देखिए दोस्तों, कुछ लोगों को यमक अलंकार और ये अनुप्रास अलंकार में काफ़ी कन्फ्यूज़न हो जाता है, तो ध्यान से समझ लीजिए कि दोनों में क्या अंतर है। देखिए, जिस प्रकार हम अनुप्रास अलंकार में एक वर्ण की आवृत्ति को बार बार मतलब होती है, देखिए एक वर्ण की आवृत्ति जब बार बार होगी तो वो तो अनुप्रास अलंकार हो गया, लेकिन ठीक उसी प्रकार यमक अलंकार में क्या होता है कि एक शब्द की आवृत्ति बार बार होती है। जैसे अभी मैंने यहाँ पे बताया यमक अलंकार, तो देखिए यहाँ पर ये जो वर्ड है पीर, यहाँ भी रिपीट हुआ पीर, फिर यहाँ रिपीट हो रहा पीर, और फिर एक बार यहाँ पर पीर। तो देखिए यहाँ पर ये जो पीर जो वर्ड है जब इसका बार बार रिपीटेशन हो तो ये आपको हो जाए यमक अलंकार, और जब केवल एक वर्ण का रिपीटेशन हो तो वो आपको अनुप्रास अलंकार हो जाता है। तो समझ गए कि यहाँ पर पीर ये जो वर्ड है इसका रिपीटेशन बार बार हो रहा है तो ये आपको यमक अलंकार हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। विभत्स रस का स्थायी भाव कौन सा होगा? विभत्स रस का स्थायी भाव इनमें से कौन सा होगा? तो वो आपको हो जाएगा जुगुप्सा या घृणा। आंसर है ऑप्शन डी जुगुप्सा घृणा। ठीक है दोस्तों, क्लियर हो गया। टोटल रस के नौ भाव होते हैं, वो मैंने आपको बताया था पहले भी। तो जैसे जैसे आते जाते हैं मैं आपको उनके बारे में बताता जाता हूँ। तो याद रखिएगा कि विभत्स विभत्स का भी क्या हो जाएगा, जुगुप्सा या घृणा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अपना किया पाना, इस मुहावरे का क्या अर्थ होता है? अपना किया पाने का क्या अर्थ हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा कर्म का फल भोगना, यानी कि जो किया उसका खुद का पाना, तो कर्म का फल पाना। जैसा करो वैसा भरो होता है ना, अपना किया पाना, तो कर्म का फल भोगना, ये हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट है, इनमें से किस शब्द में वर्ण संबंधी अशुद्धि है, यानी कि बताना है कि कहाँ पर गलती है। ये देख रहे हैं आप, ये सही है बिल्कुल, अनधिकार स्थान भी बिल्कुल सही है, अमरूद भी सही है, लेकिन अनुकूल में यहाँ पर त्रुटि है, यहाँ पर कु में बड़ी ई की मात्रा होगी, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर गलत है। तो आंसर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निरुत्तर शब्द का शुद्ध संधि विच्छेद इनमें से कौन सा है? निरुत्तर शब्द का संधि विच्छेद है आपको निधन उत्तर। आंसर है ऑप्शन डी निधन उत्तर हो जाएगा निरुत्तर का शुद्ध संधि विच्छेद। नेक्स्ट है, कौन सा शब्द संस्कृत से तब तद्भव बनाया गया है? आपको बताना है कि इनमें से कौन सा शब्द संस्कृत से तद्भव बनाया गया है। तो देखिए दोस्तों, बच्चा, ठीक है, ये बच्चा, ये जो संस्कृत का शब्द में हम बोलते हैं बालक, लेकिन तद्भव में चेंज कर दिए हैं तो वो हो गया है बच्चा। याद रखिएगा, बालक जो हो गया वो आपको तत्सम हो गया, लेकिन जब बच्चा बोल रहे हैं तो आपको तद्भव हो गया, तो इसलिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बच्चा।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से दीर्घ संधि युक्त पद कौन सा है? दीर्घ संधि, अब अभी मैंने आपको बताया था कि दीर्घ संधि क्या होती है। देखिए, जब दो संधों की, जब दो शब्दों की अगर हम संधि करते हैं तो अ आ के साथ फिर अ आ आ जाए तो वो आ बन जाता है। छोटी ई बड़ी ई के साथ फिर से छोटी ई बड़ी ई आए तो बड़ी ई बन जाता है। छोटा उ बड़ा उ के साथ दोबारा छोटा उ बड़ा उ आएगा तो बड़ा उ बन जाता है, उसे हम दीर्घ संधि कहते हैं। तो यहाँ पर इनमें से कौन सा है? तो वो है आपको ऑप्शन डी में दैत्यारी। ठीक है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी दैत्यारी। ये जो आपको वर्ड देख रहे हैं ये आपको दीर्घ संधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से कौन सी भाषा भारत की प्रथम देश भाषा है? तो भारत की प्रथम देश भाषा कौन सी है? तो वो है आपको पाली। पाली भाषा का आपने नाम सुना होगा, इतिहास पढ़ते समय काफ़ी ये वर्ड आपने सुना होगा, अशोक के समय वगैरह। तो ठीक है, तो याद रखिएगा कि हिंदी ये, ये जो पाली भाषा है ये भारत की प्रथम देश भाषा है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, माधुर्य गुण का किस रस में प्रयोग होता है? देखिए फिर से यहाँ पे रस के सवाल आ गया कि माधुर्य गुण ये किस रस में प्रयोग होता है? तो ये आपको होता है श्रृंगार में। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी श्रृंगार। माधुर्य गुण श्रृंगार रस में प्रयोग होता है। नेक्स्ट है, मनुष्य को परुमा परामुखापेक्षी नहीं बननी चाहिए। देखिए यहाँ पे वर्ड लिखा है परामुखापेक्षी, ये आपको पढ़ने में ही लग रहा होगा कि गलत है, परामुखापेक्षी नहीं बनना चाहिए, वर्ड गलत है। तो शुद्ध इनमें से कौन सा है ये आपको यहाँ पर बताना है। तो देखिए परमुखापेक्षी ये आपको शुद्ध होता है, परमुखापेक्षी, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, अन्वय का सही संधि विच्छेद कौन सा है? अन्वय, अन्वय का संधि विच्छेद बताइए। अनुधन अय। अब आप सोच रहे होंगे कौन सा अनु, ये अनु या फिर ये अनु। तो देखिए दोस्तों अन्वय का सही संधि विच्छेद हो जाएगा ऑप्शन ए अनुधन अय, आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खटमल शब्द। अब आपको बताना है कि ये जो वर्ड है खटमल, ये कौन सा जेंडर है? पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है, उभयलिंग है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो खटमल ये जो शब्द है ये आपको पुल्लिंग शब्द है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पुल्लिंग शब्द। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य का नौवां रस कौन सा होता है? देखिए मैंने आपको बताया कि टोटल नौ रस होते हैं, तो नौवां रस कौन सा होता है? वो होता है आपको शांत रस। ठीक है, हिंदी साहित्य का नौवां रस होता है शांत, आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी शांत रस। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कहावत का सही अर्थ बताइए। आपको ये कहावत मैं बता रहा हूँ, सुनिए। चूहे के चाम से नगाड़े नहीं मढ़े जाते, ये जो कहावत है इसका मतलब क्या होगा ये बताइए। तो देखिए चूहे के चाम से नगाड़े नहीं मढ़े जाते, इसका मतलब हो जाएगा सीमित साधनों से बड़े काम नहीं होते, यानी कि आपके पास साधन कम है, ठीक है, तो आप बड़े-बड़े काम नहीं कर सकते हैं। ठीक, ये आपको इस, इस मुहावरे का मतलब हो गया। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, शब्द का अर्थ बोध कराने वाली शक्ति को हम क्या कहते हैं? तो शब्द का अर्थ बोध कराने वाली शक्ति को हम शब्द शक्ति कहते हैं। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए शब्द शक्ति। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है, हिंदी में कितने वर्ण होते हैं? हिंदी में आपको बताना है टोटल कितने वर्ण होते हैं, तो ये होते हैं आपको बावन। हिंदी में टोटल बावन वर्ण होते हैं, याद रखिएगा हिंदी में टोटल बावन वर्ण होते हैं। आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, देश सेवा के मार्ग पर चलते हुए उन्होंने व्यक्तिक, यहाँ पे देखिए व्यक्तिक कष्टों को बिल्कुल परवाह नहीं की। और आपको बताना है कि व्यक्तिक, ये आपको गलत लग रहा है व्यक्तिक, तो व्यक्तिक किस प्रकार शुद्ध रूप से लिखेंगे, तो ये देखिए यहाँ पर लिखा है ना वैयक्तिक, वैयक्तिक ये बिल्कुल सही है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वैयक्तिक। जिस प्रकार इसमें लिखा है ये आपको शुद्ध वर्तनी है। नेक्स्ट है मनः धन भाव, इसके बाद क्या बन जाएगा, मनः धन भाव का जब हम संधि करेंगे तो क्या बनेगा, तो ये आपको बन जाएगा मनोभाव। आंसर है ऑप्शन सी मनोभाव। नेक्स्ट है कनिष्ठ शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है। देखिए दोस्तों आपको बताना है कि कनिष्ठ, ये जो वर्ड है कनिष्ठ, इसमें कौन सा प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, तो ये आपको इष्ट, इष्ट का यूज हुआ है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इष्ट। देखिए दोस्तों समझ लीजिए प्रत्यय क्या होता है। देखिए वह शब्द, वह शब्दांश जो किसी शब्द के अंत में जुड़ करके एक नए शब्द का निर्माण करे उसे हम प्रत्यय कहते हैं। इंग्लिश में हम इसे सफिक्स कहते हैं। तो ठीक यहाँ पर कनिष्ठ ये जो वर्ड है इसमें लास्ट में क्या जुट गया है, इष्ट, तो ठीक है ये आपको हो जाएगा इसका प्रत्यय। नेक्स्ट है कवि बिहारी मुख्यतः किस रस के कवि हैं। आपको बताना है कि कवि बिहारी मुख्यतः किस रस के कवि हैं, तो ये है आपको श्रृंगार रस के कवि। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी श्रृंगार रस। कवि बिहारी श्रृंगार रस के कवि हैं। नेक्स्ट है गुरु गुड़ चेला चीनी हो गया, मतलब देखिए गुरु गुड़ चेला चीनी, इस मुहावरे का अर्थ बताना है। गुरु गुड़ चेला चीनी का क्या अर्थ हुआ, तो देखिए दोस्तों इसका अर्थ हो जाएगा गुरु से चेले का आगे बढ़ जाना, यानी कि गुरु से जब चेला आगे बढ़ जाए तो हम लोग बोलते हैं गुरु गुड़ चेला चीनी हो गया, ठीक है, तो ये इसका अर्थ हो गया। नेक्स्ट है दीनानाथ में कौन सा समास है। दीनानाथ, दीनानाथ में कौन सा समास है, तो ये आपको कर्मधारय समास है। आंसर ऑप्शन ए कर्मधारय समास। अभी मैंने आपको कर्मधारय समास के बारे में पहले भी बता चुका है, तो ये आपको कर्मधारय समास है। नेक्स्ट है पुचकारा कुत्ता सिर चढ़े का क्या अर्थ है। पुचकारा कुत्ता सिर चढ़े, देखिए इसका मतलब हो जाएगा ओझे लोग मुंह लगाने पर अनुचित लाभ उठा लाभ उठाते हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ओझे लोग मुंह लगाने पर अनुचित लाभ उठाते हैं। पुचकारा कुत्ता सिर चढ़े, ये इसका अर्थ हो गया। नेक्स्ट है निरर्थक का सही संधि विच्छेद इनमें से कौन सा हो जाएगा। निरर्थक का सही संधि विच्छेद आपको बताना है, तो ये आपको बन जाएगा निधन अर्थक, निधन अर्थक हो जाएगा निरर्थक, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है राम नाम जपना पराया माल अपना, इसका क्या अर्थ हुआ। राम नाम जपना पूरा पराया माल अपना, तो इसका मतलब होता है धोखे से धन जमा करना। धोखे से धन जमा करने को हम बोलते हैं राम नाम जपना पराया माल अपना। आंसर है ऑप्शन सी।
नेक्स्ट है, सावधानी शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है? अभी मैंने आपको प्रत्यय के बारे में बताया ना, जो लास्ट में जुड़ जाए, तो आपको बताइए खुद से कि सावधानी शब्द में कौन से प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आनी, सावधान में जुट गया है आनी, तो ये बन गया है सावधानी, तो ये आपको आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है और लास्ट आज का, ठन गोपाल का क्या अर्थ होगा? ठन गोपाल का अर्थ हो जाएगा कंगाल होना, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कंगाल। ठन गोपाल का मतलब हुआ कंगाल। तो सारे क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर दिया। अब हम लोग देख लेते हैं आज के आपके सवाल को, जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। कल के क्वेश्चन जो थे काफ़ी लोगों ने उसका सही जवाब दिया था, आज का भी आप लोग क्वेश्चन देख लीजिए और इसका सही जवाब कमेंट सेक्शन में दें। आज का क्वेश्चन है, निम्न में से अरबी भाषा का शब्द कौन सा नहीं है? ठीक है, आपको बताना है कि कौन सा अरबी भाषा का शब्द नहीं है। तो देखिए दोस्तों, अरबी भाषा का शब्द इनमें से कौन सा नहीं है? मुकदमा, मुकदमा, इस्तीफ़ा, अफसोस, किस्मत। आपको बताना है कि अरबी भाषा का शब्द इनमें से कौन सा नहीं है। जिन्हें भी पता हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं।
तो दोस्तों हम लोगों ने आज के सेट में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे सभी को कंप्लीट कर लिया है। यदि आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आज और साथ ही साथ आप अपने मार्क्स को भी बताएं कि आपको इसमें से कितने सवाल आ रहे थे और कितने नहीं आ रहे थे। ठीक है दोस्तों, और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें और वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तब तक के लिए bye and thank you for watching this video.
Yeah.